कथा करतब्य कथा खाय गुरुपर्षाद मैनाली लगा लग नौ दिन जोरो आयर मुखिया गंगा धरले संसार छोडे उनी यहटा महान पुरुष्थी आफो डिपोल संपति लाए उनी सवैई जन्ता को थाती भन्थे र आफो लाए प्रेस्संपति को केवल यहटा संचालक म पत्र समझन थे गरीब का चुला मा आगो नवल एकू रसुत केली बोको रहे को समाचार सुन्ने वित्तिके बोलायर चाहिदु अन्नपैसा दीई पठाओं थे कसे ने तिर्ने वागा सोरे भने सके तिर्नू मसके तिमिहरों के हूँ बन्ने जबाद तें थे उनको जिबन का मा कसे को बिहा बर्तुन क्रिया श्राद्ध दसे तिहार और केन गाउं का दिन हिन गरीब बिरामी परे को सुन्ना साथ उखती मुला लियार उसका भदके का जुपडी मा फुक्ते गाउं का गरीब लाई मुखिया बाग को जीव छाउंजल आमिले अन्यायमा मर्ने परदयने बनने दिव विश्वास थियो उन्हें आगनमा आयरा नौव भीदिये सम्मा मानी साफ लो चाड़ बाड काउच कल्लेयार अपोना समझन थे कोसे ले अन्याय गरे बने औरी परी दस गाउं का दुनिया उन्हें का ढ़का मा फिराद गर्माय फुक्ते उनको सासन का आलमा कोसे ले कोसे लाई सताओ न पाये नौव गाउं का तालुपदार भायपनी मुखिया बाग को नाउले प्रशिद्ध थी उन्हें गाउं तिरो जोरे भने गाउं का सारा केटा केटी मुखिया बाग बने कोहला आवदे आउं थे रह कोही अवला कोही लवेडा को फेर कोही उनको वठ्थी समाओ थे केटागेटी में प्रिषोगर्दा मुखियाबा मुसु मुसु हासे रे कसे को गाला थतता पाँ थे कसे को चुछ उचाले रे हासते एस फ्रकार ले गाउँ का युबा ब्रिधा बाल बनेता सवेका निमित्ताउनी अपार प्रिया थीए उन्लाई ग्राम पीता भलू कती अप्ति उप्ति थी एन उनको देहावा सांले गर्दा औरी परी दस गाउं को अपार छेती भू रोका नांगा दुखी दरी दरीका बाबु मरे बुरा बुरीर असा हाय को टेपने लठी भाची यू न्याय को बत्ति निभियो अनाथ असक्तो को आसा इस्तम बढ़ लेओ गाउं का धन्यवन तरी अस्ताए बिरामी कुर्ण बचे का दस गाउं का दुनिया डा को छोड़े ररुना लागे एटा ठुलो आर्तनाद दिग दिगंत मा व्याप्त भो केही बेर्पची सब उठायरा खुला तीरा लगे मलामी को लरको गाउं देखी तला खुला सम्मा पुया मानिसले बने कसे को मरण होस्त यस्परकार को होस गल्ना धर का दुई छोड़ा थी जेठा मुरलीधर रकांचा श्रीधर मुरलीधर पंडित थी सवेरे नौ थे आधा दीन सम्मा पुजापाट गर थे उनी आफन धर्मर सस्कृते का उपर अशीम स्राभधा राक थे आफना पिता काज है उनी पनी अरुलाई सता उनों महापाप सम्झन थे मानी सुनलाई जिल्लाका टारा टारा ठावमा पुलाएर सत्तह पुरार सुन्थे उनी एट वस्तम मा सच्च ब्रामर थी दोती मा थी लाम लवेदा लवेदा मा थी शेत पटुका शिर्मा मक्वल को रात तोपी काग्मा च्यादर ललाट्मा चंदन उनी सवय ही परिधान मा हेट थे जिल्लामा मुराली पंडित का नावले विख्याप थी उनी बाभु संगा अगिने छुट्टियर देगले बसे का थी उनका दुई जना छोरी थी येता भाई श्रीधार चाई रादनितिक पार्टी का सदस्य रा ग्राम विकास का प्रधान थिये दोसों स्रेड़ी सम्मा अंग्रेजी पड़े का थी धोक्रे शुरुवाल रा कुर्ता लाउं थे दारी जुन्गा खोरे रा लाम बुलबुल पाले का थिये कईले काई बुल्बुल को अग्रा भाग निधार तीर जहरे भने टाउ को जहरकारे रा पचारी तीरा सार्थे आधा अंग्रेजी चौथाई सस्क्रित चौथाई नेपाली मिशायर कुरागर थे तिस उनाले उन्लेगरे का कुरा असेच्छित ग्रामीड जनता चौथाई मात्र बोज थे पुजापाट गर्नू टिका चंदन लगाऊनू दासोत्तो को चिन्न हो बन थे बिल्गांच को अधिविशन मा जाधा गुरखपुर मा केलनार को ओटन वित्र पोसेड केके खाये बनी उनका साथी बन थे उन्हें आफोलाई जिल्ला भरी को पमोख प्रग्रतिवादी समझन थे आप मा चंदा भुक लियेर चंदा माध्वेर थे त्रासले बनू या आसले बनू जिल्ला का साना ठोला सबी मानिस्वाँ उनको निके धाब थीओ जिल्ला गाउं का मानिस्वाट अर्थोक्मा बंदाद धनी अरुक अधिया बाली कबजागरने अधिन गरने साहु बिर्तावाल अरुको लर लहाना जारा खेतावा अरपने काम मा विशेश सहायता पाउं थे जिल्ला मा उने सर्माजी का नावले प्रख्याप थीए छोराहरु भिन्ना हुदा पिपले भणने सोयमुरी खेत बुराले आपने जोनी राखे का थीए कुला को पानी लागने खोला पईरायको डर नभायको माना मेरी फलने डोल परेको सारे राम्बो खेत थीए क्रिया सिद्धियो को के दिन पसी बागु को जिवनी खेत को विशायमा मुराली धर्ग श्री धर्विच डिवाद उठ्यो बागुसंग बसे काले ओईन सवाल ने एकलोटी हुने भनने श्री धर्व को र मरने बेलामा मेरा दुवेश होरा बराबर हुन आधा आगा बारे रखानू बनी बाले बने र जानु भायकाले आधामा निरुपने होकलार ने बनने मुराली धर्व को बनाए थीओ काम सिद्ध्यों को 45 दिन को भली पल्टा जू निखेत को निणाय का निमित्त मुराली धर्ले गाउं का मानिस लाई बलाए जून आगनमा दस गाउं का दुनिया को ओची अर्गेली न्याय अन्याय को निरोपन हों थे आजो तेहीं आगनमा उने नियाय देश का दुई सम् को निशाव गयना गाउं का मानिस लाभाए मानिस को दुई मत्भो उमेर पुगे का बुरा पाकाले मुरली धर को पक्षे लिए श्रीधर को प्रभाव मा परेका नया ठीटाले चाहिं स्रीधर को संपति का धनी बाभुले में दुई स्वराले आदा आदा खानू बने रे पुरा पाकाले लिए देखाऊने लोसाटे पसी बाभुल जून छोरासां को बहुषे का हुन और कानून ले जीवनी उसे छोरा को एकलोटी हों सा पन्ने फई साला ठीटो ले गए बुडा पाकाले धर्मा को नियाए गए ठीटाले अईन को बोस समझेर गाउंका सारा कुकुर्पनी तेही जम्मा भयका थिये प्रस्पर्मा ठुल बिवाद भो हुल्लर बाज नया ठीटा का अगारी बुडा पाका को कही जोर चले ना आखेर नयाय को कही तुन्गो न लागी सभावी सर्जन भो बेला भयका ठीटा बुडा पाकाला इच्छेड आने रा आस्ते गर्ती रग गए बुडा पाका पनी लखा पाखा लागे ग्राम सभा पिशर्जन भाएको अली दिन पसी बाबु को अंतीम आज्याको आधार लिये रा मुरली धरले अधालत्मा नाली स्तिये धुम्धाम मुद्धा चाले गाउं का बुरा पाका तरोल तन नेरी सार आले बगपत्र गर्नु करे शाची बश्ता बने गाउं दुई भादम भीवक्तमों मर्ने बला दुवेचर आले आधा आधा बारे रखानू बनी बुरा पाकाले भणे को आमीले परतक्षे देखे सुनेका आओं मुद्धा बुरा पाकाले बगपत्र गरे भणे ठीटाले चैने हईना भणे भणे हईना भणने कही संख्या बरताव। जनक्रामती देखियाता सुरी घरले अड़ा खानामा पनी आफलो रोभ रवा प्रसुस्त जमाई राखे का थिये भणे जस्तों भायना भणे बजार म द्वांग फुकेर पर्चा बार्दे में थे तेस उनाले अदालत का डिठ्था विचारी श्रीधर संग अली जास्कन थे उसमाथी अदालत में मामिला को निरोपा मोदा बकी तमला गंदा लिखी तमला बरता महत्तो दिने रिती छा हरे एक बिगाद में कानून के आधार ल अल्लाई तपनी जोरो आई रहां छो खोकी लाक्ष छाते दुख्षा बन्छन बेथा आहार बिहार को दोस्पाटा भएको बन्थे शरीश्चुकेर आर्चाला मात्रबार की थियो इस्ते ब्यलामा कुटुम्बले च्वरा सासी धरलाई छोरी दिना आये कुटुम्बा धन दुनाने थिये जिल्ला में उनको ठून ख्याती थियो मदस्तिर तिन चार मोजा जिमिदारी चाव बन्थे संतान्य केवल इने लवटा छोरी नात्र हुन बन्ने सुनीन थियो ससी धर बर्खर 15 बर्शन मात्र लागे को थियो ठीटो रामरों को बहुत ही मिधावी थियो छो अबने पर्शन मनेर करकर गर न थाले काम कोरों छिनी यो खुल मन्फुका आरा बिहाका माल सर्जाम तैयार गर न थाले बैसाक को मैना थियो मुरली घर नुआयरा पुजा कठामा पासे कमात्र थिये श्रीधर का घर मा बाजा बजन लागे को सुनेरा जहाल बाट एहन का और इस्ट मुत्र चाहिं दलान फलाईचा बैठक मां डम्मा अडम्मी भार बसे का मंदक मां यग्य सामोगरी फीजी राखे का पुरोहित बेदी अगारी बसे रह यग्य बेदी गर न लागे का बरो अपुर्वस होगा देकिन्तियों एक्षन कसी सकी न असा कि मंदक मां आयरख श्री घर ले पुवांगा कर्मगर न थाले घर गिरश्थी को एती छुलो चाड उस सम्मा उन दुई काल्ला मा थी घर भाय का आपना सहोदार दाजो भावजुलाई श्री घर ले बलाये नन अरुलाई नभाय पनी डाजो का दुई जना छोई लाई ते आवस्चे डाकलो पर्थे तिन हरुलाई पनी डागे नन मुरल उहर को मन एक तमास को भो घुरियर आकास पट्टी है न थाले अतित का अनेक स्मुर्ति उनका सामुल्णे साकार भहर आये एक पटक सुर्गिया पिता को तेजुस्षी अनुहार को पनी समझाना भोत कही बेर पसी बहुत आपना आशो जहारे रहा आफो नित्य दान चलिए सशिवर विहा का रामरा रामरा को साक लायर तामदान माथी बसे को थिए सीर मा जरीवाल गुलाफी पगरी कादमा रातो दोसल्ला गलामा फुलको माला निधार मा पहलो ठाडो तिलक कार्मा उजल टौप लगाये को गंदर बजस्त देखींतियों सशिवर सबी बढ़ियाति लाई एक एक गरे रहे बुर पाको यह उटा थी एन सबी अल्लारे ठीटा मात्री सिर्वार्चों फादलाई चामा उच्छ्यां लायर पल्टी रहे का थी मुराले घरले मनमनमा भने खोलामा बाको कत्रों नाम चा आजपने रामा बाके यस्रत्तिको चार उसमा थी तेस्ता घरानिया कुटुम्मा का दयलामा भरियात जानुशा इठीटा पुल्मा पुच्छर को उप्पटां गव चुपना बायक अर्थक जान देनन बावोसें अच्यां में लंपसार परिधाये शा इन्ने बाववाजे को नाउ इज्जक पखालना आटे अब आखा चिमले रा बसन भायन भने रा मोराल इधार आफना कठामा पासे अडि लुगासुगा लाये रा उल्ले जहान शागा बने कमला मुरो दोसल्ला जेकी जयो पतिलाए लुगासुगा लाये रा इन्ना तम तयार बायको देखेरा कमलाले बनेन एस्तो टंटियान जन्त लग लॉलायका नाता कुकुर पने न जाज ठीद मने कुकुर अज्यान पासे होनाले बलाया पासी मातर जान खो अनिस्साइं ज्यानवान होनाले बखत मोहका विचार वरेर अफि पनी जानू पर्षा लगम बॉलए तेलों पनी जाने पर्चों। दाजोलाई बाबूस ने मोरने बियलाना दिये एकु खेट पने खशेरा खाने तेस्ता असरत्तिकों। कुछ बाबु बाजे को मान मर्यादा दुन्न लागि कुल्मा सबय वंदा जेटो संतान को बिहेवस माथी त्यत्रा घरानिया कोटुमब आगन मा बरियाती लई जानू शा बाबु चाइफ फलाइचा मा अच्यान लायरा लडी राये शा जन्ति मा बुरो पाको ओटा चाहिना खाली ओखनी चोर्दा दुज्जाबने अल्लार एठीटा मात्र शान घर गिरस्थी को एठी ठुले काम मा घर को एक भाई पभी नगय ज आड़ दोसल्ला जेके दियो कमला ले जर्कवे बाकस पड़ दोसल्ला जेके रा दीन दोसल्ला काम मा अले रह लोडो टेक दे मुरली घर जंता हिडे अल्लाई इस्थो तंट्यांपुर घहमना एकले और आल लागे को देखे रा गाउं कमानी साचम्म माने रा मुख मुख म आड़ना लागे बर्यात खोला पारी पुगी सकेगो थियो मुरली घर पने पसी पसी गए जहमक का सांस परे पसी दुलाही का घरमा पुगे रा सुतुक का खलाई जामा बसे मुरली घर पुगदा दुलाही का बाबु बररी घर लागे का रायसं मानेस को भी सामा उनलाई पसे ले चिनेनन बररी शिद्धिये को कही बेर पसी एग्गा मंडप को कार्या आरंब भो पुरोहित बेदी मा रेखी आलना थाले भीत्रबाट यग्ये सामगी आउना थाले एग्ये संपन्न भय पसी दुलाहा दुलाही लाई बसना पुगने गरिया आसन उच्छाय रा द मुशह-मुशह-ासनल आगे दुलाहा दुलाहा अजग्येमा बसे फसी दुलाहीं गया बाभील एता आतीयरे शहा भने खभा्यी शंधी पावन मानदत्रबाट मा आया आरा भोशी दिनू भवाय उन्तियों दुलहें के पिताले बलाये को सुने रा फलाई सा बाटा मुरली घरले भने जी मौह यहीं सु आउना लागे मुरली घर उठे रा मनबतमा गए चिनेका मानिस ले ढोगी दिये जेठा बागुला अचानक आफुने राव भिएको देखे रा ससी घरले पनी ढोगी दियो मुरली घर ले च्वरालाई नानी चिरंजी भी भाय भने रा आसिस दिये रोग उसको पचाड़ी पट्टी वसी उसलाई आफनो काफने रताने बागु को इस्थान में मुरली घर बसनोगाये को देखे रा बरियात मा आये का ठीटा परस्पर काने को सिगरना लागी मुरली घर जिल्ला भरिका विख्यात पंडीत थिये उनलाई कन्य पक्षे का धेर एमानी चिंथे से जिधाव मुरली घर ले जीवनी का विशायमा बशती है सम्ना मुद्धाल अरैको पनी धेरे जनालाई थाहा थियो कन्य पक्षे का बुड़ा पाकाली भणे तेस्ता महापुरुष का संतान आफनो करतब्य किन चोर थे तब को मानी स्कूल भरान भन्छन बिवहाविद्य आरंदभ हो पुरोहितले रिचा मंत्र उच्छारार ब्रदा असुद्ध भाय गाठाव मां मुरलिधर सच्चाहे दिन सशिधर्चे जेठा बुब पावबुका चाती मां अरेस लागेर आनोंग सब भशे को थियो मुरलिधर बकत बकत मां गर्म पर्ने कर्म च्वरालाई सिकाए दिन थे एवं प्रकारले ब्यवहाविदी समाप्त भो भली पंट दिउसो दुलही अन्माई दिये मुरलिधर ले बरियाद गाउनेरी प्रुगियो मदेर मार्थी को चोतारामा रमीता हेलिमाईश को भीचो थियो बरियाद दोबाट नेरा प्रुगिया पसी लोग भार लगेर वित्रयाओ बनेर मुरलिधर आखना घर्दीर गए दुलही भित्रयाओ पसी दाजु भिहेमा गवाए को दाजोलाव एक खान पिन्तो राम्रगी गराई उन्के आज एका दसी बनेर पंडु बाज लेके इखानु बायना भगे आउनु बाय बिए सिद्ध्य एक एक मेना पशिको कुरा हो एक दिन बिहाना मुरली घर आखो नित्य कर्म सिद्ध्यार फलेचामा बशेर भागबा तेर आउनु असारे बाले भनेर पठानु भागु सचिधर को कुरासुनेर मुरली घर ले उसका मुक्ति रहरे र मिशु मुशु आस्ते बने जे निको आदा खेत मेने कमाया तिमेरु की खांचाओनी बाया सचिधर के उत्तर न दियेर छीटो छीटो आखनो घरतीर गईयो कमला चाहिं दोईलाको आर्मा उभियर बाबुच्वराय को कुरासुनी रहे कि थिन सशिधर ले क्यात कमाया उनी कुरासुन आयर ग्रयको चोद पंदर दिन पछी एक दिन मुरली घर फोलाईजामा बशेर नस संदे बिद्ध्यार्थिला रगु बमसा को पाढ़को काउंदे ग अब हाद समाओ दे मुरली घर भाईका घरती रगए स्रीधर खाट मा कोटे परेर सुथी रहे का रायसन दाजुला देखेरा बड़ो कष्टा संगा उठेरा गहभर या आशु पारेर ढ़गी दिये भाईका आठामा आशु छचलकी रहे को देखेरा मुरली घर को पनी अबर मिलन सारे दुखा लाग दो देखियो मुरेल घर को गहभर या आशु भाईको देखेरा उनको गड़ामा समाओ देश्री धरले रूंचे स्वरले भने दाजु अबस्ते देखी दब्बन मा धाले मला अब धर्य दिन बाचुला अजस्त लाग देना मैले जीबन मा प्राच्छेना गरेर इना बालत छुरा छोरी को शरली दिनुवल भाईका कुरा सुनेरा मुराली धरले बड़ आशु जारे मुराली धर रोएको देखेरा श्री धर का जहान छुरा छोरी पनी रूना लागी एक्सिमपसी मुराली धर का भाईका मुराली धरले भाईका नि इसे घंचा बाया अरेश ना खाव। बाले हम जिवन में अनन्य पुल्डे गर्नों भाय कोछा। उहां को तेस महान तपस्च्या को प्रभाब ले आमरा अनिष्टा कराभी होने शाई ना। बरो अब यहां का बईद्या को भार गरे रबस्चों भाय ना। ति मिला इतेस्ती राउसा दी घराउना लई जान्शू। एती भणे रभाय का पत परेजक ब्यबस्था मिला एर कही बेर पशे मुरा लिधर आफ्न गरती रगाए। यह भातना भाय को छा साथ दिंग पशे भायला लिए राउसे दी घराउना मुरा लिधर देशती रहें रेवनने सुनियो।